हेलो गाइस, लास्ट पार्ट के स्टार्टिंग में हमें सोंगी दिखाई जाती है जो बिल्डिंग से नीचे गिरी होती है। वैसे ही शाओजिंग उसको बचाने के लिए उसके पीछे कूद जाता है और अपनी पावर का यूज करके उसको नीचे भी ले आता है। जब दोनों नीचे की तरफ आ रहे होते हैं दोनों एक दूसरे की तरफ देखकर रो रहे होते हैं। इधर हमें दूसरी तरफ यहाँ दिखाया जाता है जो इन दोनों को इस तरह देख लेता है और कहने लगता है कि शाओजिंग अभी भी नहीं सुधरेगा। इसने कहा था कि मैं इस वीक ऐसा कुछ भी नहीं करूंगा, पर देखो लास्ट वीक भी इसने ऐसा कुछ कर दिया। सोंगी और शाओजिंग दोनों घर पर पहुंचते तो ग्रैंडपा देखकर कहने लगते हैं कि सोंगी तुम कहाँ पर थी। सोंगी ग्रैंडपा से कहने लगते हैं कि वो बस मैं थोड़ी आउटिंग के लिए बाहर गई हुई थी, पर आप अपना अच्छे से ख्याल रखना। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। अब ग्रैंडपा उसके जाने के बाद शाओजिंग से कहने लगते है कि क्या इसको मेरी बीमारी के बारे में तो नहीं पता लग गया। शाओजिंग कहता है कि उसे कुछ भी नहीं पता लगा, वो बस ये चाहती है कि आप जल्दी से जल्दी अपना ऑपरेट करवा लें। ये कहकर शाओजिंग भी सोंगी के रूम में आ जाता है। उसे देखकर सोंगी कहने लगती है कि क्या तुम मेरी मेमोरी रिमूव करने के लिए आए हो। तो वो आगे से स्माइल करते हुए कहता है कि नहीं। और फिर जब उसके पास अंदर आता है तो सोंगी उसे पूछने लगती है कि तुम्हें यहाँ पर और कितना टाइम है, जिस पर वो बताता है कि मेरे पास अभी और टाइम नहीं बचा, मुझे नहीं पता मैं कभी भी डिसअपियर हो सकता हूँ, पर मैं हमेशा तुम्हें और प्रोफेसर सॉन्ग को प्रोटेक्ट करने का ही सोचता हूँ। अब उसकी बातें सुनने के बाद सोंगी कहने लगते हैं कि काफी टाइम हो गया ना, हम बाइक घूमने के लिए नहीं गए, क्यों ना हम बाइक घूमने के लिए चलें। ये सुनते ही शाओजिंग उसे हग कर लेता है। और फिर नेक्स्ट डे दिखाया जाता है कि शाओजिंग अपनी डॉक्टरी के कपड़े चेंज करने के बाद अपने बैच और हर चीज को वहीं पर छोड़कर सोंगी के साथ घूमने के लिए जाने लगता है। पर सोंगी तो उससे कार की की ही ले लेती है कि तुम हर बार मुझे कार से बाहर निकाल देते हो ना, इस बार मैं खुद ही कार चलाऊंगी ताकि तुम मुझे बाहर ना निकाल पाओ। अब वो इतनी अच्छी ड्राइविंग करती है कि शाओजिंग भी उसको ड्राइविंग सीट से हटाकर खुद उस जगह पर बैठ जाता है। अब ये देखकर सोंगी कहने लगती है कि तुम्हें तो मुझ पर यकीन ही नहीं है कि मैं अच्छी ड्राइव कर लूंगी, पर तुम तो मुझे करने ही नहीं दे रहे हो। अब वो जिस जगह पर आते हैं वहाँ पर कैंप लगाकर अपना ही बैठ जाते हैं। सोंगी तो उसके लिए नूडल बनाकर लाती है। वो नूडल्स को देखकर कहने लगता है कि ये इंस्टेंट नूडल्स नहीं है ना, तो वह कहती है कि हाँ, मैंने तुम्हारे लिए अपने हाथों से कम मिर्ची वाले बनाए हैं और इसमें एग्स वगैरह भी हैं। अब वो नूडल्स को देख के पूछने लगता है कि क्या तुमने इसमें जहर मिलाई है, तो वो कहने लगती है कि हाँ मैंने मिलाई है तुम्हें यहाँ पर रखने की, ताकि तुम यहाँ से ना जा पाओ। अब उसकी ये बात सुनकर शाओजिंग नूडल को खाने लगता है। सोंगी उसे पूछने लगती है कि तुम कौन से ईयर से आए हो, जिस पर वो बताता है कि 22 23। ये सुनने के बाद वो कहने लगती है कि क्या मतलब तुम मुझसे 200 साल बड़े हो, इसका मतलब मैं तुम्हारी ग्रेट ग्रेट ग्रैंडमा हुई। तो वो कहने लगता है कि नहीं तुम मेरी एंसेस्टर हो। अब सोंगी उसे पूछने लगती है कि मैं फ्यूचर में क्या होंगी, तो वो उसके फेस को देख के स्कैन करने लगता है। अब पहली बार सोंगी का स्कैन में सब कुछ नजर आने लगता है। जब उसने इसका पहली बार किया था तो इसको कुछ भी इसका शो नहीं हुआ था। अब वो उसके स्कैन को देखकर उसे बता देता है कि तुम फ्यूचर में कार्टूनिस्ट होगी। तो वो कहने लगती है कि अच्छा, तो वो बताता है कि तुम वही वाली लड़की हो जिसको मैं अपने फ्यूचर से आकर ढूंढ रहा था, पर मुझे नहीं पता था कि तुम ही वो लिख लोगे जिसके साथ मुझे प्यार हो गया। वो कहती कि क्या मतलब, जिसके बारे में तुमने एक दफा मुझसे पूछा था क्या वो मैं थी? तो वो कहता है कि हाँ। तो फिर वो उससे पूछने लगती है कि मेरा घर क्या होगा, तो वो बताता है कि फ्यूचर में तुम्हारा घर एग्जीबिशन में लग जाएगा। तो वो पूछते हैं कि हॉस्पिटल का क्या होगा, तो वो बताता है कि हॉस्पिटल एक म्यूजियम बन जाएगा, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट। अब और भी बातें वो अपने फ्यूचर के बारे में उससे पूछ रही होती है। सोंगी भी उसका हाथ पकड़ लेती है।
वो उसे कहने लगती है कि मैं बहुत ज्यादा ड्राइंग करूंगी और बहुत अच्छी अच्छी करूंगी ताकि फ्यूचर में लोग मेरा नाम याद रखें, मेरी हिस्ट्री कभी भी ना लोग भूल पाए। शाओजिंग तो उसकी बातें सुन सुनकर हंसने लगता है। अब उनको वहीं बैठे बैठे रात हो जाती है। रात में जब स्टार्स नजर आने लगते हैं तो सोंगी उन स्टार्स को देख रही होती है, कह रही होती है कि स्टार्स कितने प्यारे लगते हैं। पर उसे याद आता है कि शाओजिंग तो टाइम ट्रेवल भी कर सकता है, तो वो उसे पूछने लगती है कि क्या तुम टाइम ट्रेवल करके स्टार्स को देखने के लिए गए हो और टाइम ट्रेवल में तुम्हें क्या चीज सबसे अच्छी लगी? तो वो कहता है कि तुम। ये बात कहने के बाद सोंगी भी चुप हो जाती है और शाओजिंग भी उसे देख रहा होता है। शाओजिंग को देखते सोंगी कहने लगती है कि स्टार्स को देखो, मुझे क्यों देख रहे हो? शाओजिंग कहता है कि मुझे स्टार्स तो अपने फ्यूचर में भी जाने के बाद नजर आ जाएंगे, पर वहाँ पर मुझे तुम नहीं नजर आओगी। और हमें दूसरी तरफ बाहर में दिखाया जाता है कि शुहुई और वेयू एक साथ आ रहे होते हैं। दोनों को देखकर वहाँ का वर्कर भी उनको खुश होता है, पर सबसे ज्यादा फ्री वो वेयू के साथ हो रहा था। ये देखकर शुई कहने लगता है कि मैं तुम्हारा क्या लगता हूँ और क्या तुमने मुझे ग्लासेस के साथ नहीं पहचाना? तो वह कहने लगता है कि मैंने पहचाना है और आप मेरे बॉस हो। तो वह कहता है कि फिर तुम मेरी वाली पर नजर क्यों रखे हुए हो, ये बस मेरी है। बस इतनी सी बात होती है तो वेयू भी उसको अपनी कंपनी का कार्ड देने लगते हो, कहती है कि अगर तुम अपनी जॉब चेंज करना चाहो तो मेरी कंपनी में भी आ सकते हो। और वो जैसे ही वेयू का कार्ड पकड़ने लगता है तो वेयू के हाथ से शुहुई उसका कार्ड पकड़ लेता, कहने लगता है कि जाने से पहले तुम्हें अपने ब्रदर इन लॉ से परमिशन लेनी होगी। अब उसने तो वेयू को उसकी बहन और अपने आप को ब्रदर इन लॉ बना दिया था, तो वो भी कहने लगता है कि ब्रदर इन लॉ क्या मैं जा सकता हूँ? जिस पर शुहुई तो उसे साफ मना कर देता है। और सोंगी जो शाओजिंग के साथ होती है, शाओजिंग का हाथ पकड़ के उसे पूछने लगती है कि क्या तुम वापस आओगे? तो वो कहता है कि हाँ मैं आऊंगा। सोंगी कहती है कि मैं तुम्हारा वेट करूंगी और ग्रैंडपा के साथ वही वाली एक्सरसाइज करूंगी जो उनके दोस्त ने की थी और वो तीन सौ साल जिंदा रहे थे। मैं भी तुम्हारे वेट में तीन सौ साल जिंदा रहूंगी ताकि तुम्हें देख पाऊं। शाओजिंग उसकी बातें सुनने के बाद कहने लगता है कि मैं हर मुमकिन कोशिश करूंगा यहाँ पर वापस आने की, पर तुम इस तरह कुछ भी ना करना, मुझे तुम्हारी परेशानी होगी। तुम अच्छे से खाना पीना ताकि जब भी मैं तुम्हें देखूं तो बिल्कुल ऐसी हो। सोंगी तो उसे प्रॉमिस लेने लगती है, कहने लगती है कि मुझे पता है कि तुम प्रॉमिस के पक्के, अगर तुम वापस ना आए, तुमने अपना प्रॉमिस तोड़ दिया तो मैं भी उस प्लांट को जला दूंगी, उसकी जड़ ही काट दूंगी और खुद बिल्डिंग से कूद कर मर जाऊंगी। अब ये बातें वो कह ही रही होती है तो शाओजिंग उसको किस कर लेता है, क्योंकि उसके पास ये लास्ट वे था उसे चुप करवाने का। अब इसी तरह दोनों को साथ में सोए हुए सुबह हो जाती है। सुबह होते जब सूरज निकलता है तो दोनों ही उठ जाते हैं। सोंगी कहने लगती है कि हर चीज वहाँ पर डिफरेंट होगी, बस एक चीज के अलावा वहाँ पर सन यही वाला होगा। तो वो शाओजिंग से कहती है मैं कैमरा लेकर आती हूँ, हम दोनों पिक बनाते हैं। वो जैसे कैमरा लेने के लिए जाती है और वापस आती है तो शाओजिंग के साथ बैठकर पिक बनाने लगती है, पर जैसे ही वो पिक बनाकर शाओजिंग की तरफ देखती है तो वहाँ से शाओजिंग गायब हो गया था और वो देखती है कि पिक में भी शाओजिंग नहीं था। ये देखती है वो तो इतना सैड हो जाती है। अब इसी तरह टाइम गुजरता जाता है। शाओजिंग भी अपनी सिस्टर के पास वापस हॉस्पिटल में आ गया था। उसकी सिस्टर भी आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो रही थी। ये देखकर शाओजिंग खुश था और कहने लगता है कि कल को फ्यूचर में और भी बच्चे बच जाएंगे, क्योंकि वो इस प्लांट को ग्रो करवाने का तरीका वहीं पर छोड़ आया था। तो सोंगी दिखाई जाती है जो अपने ग्रैंडपा को संभाल रही होती, क्योंकि आए दिन ही उसके ग्रैंडपा बीमार हो जाते थे। इतने में दूर से ओयांग जो सोंगी को इशारा कर रहा होता है, सोंगी भी उसके इशारों से ओयांग के पास जाती है। वो तो उसे कॉमिक कंपटीशन का इनवेलप देता है जिसमें उसका लिखा होना था कि वो पास हुई या नहीं हुई। सोंगी तो उसे ओपन करके भी नहीं देख रही होती, तो वो कहने लगता है कि क्या तुम एक्साइटेड नहीं हो, ओपन करके तो देखो। पर सोंगी कहने लगती है कि मुझे अपनी लाइफ का स्पॉइलर मिल चुका है, मुझे यकीन है कि मैं विनर ही हूँ।
और यहाँ कहीं लगता है कि क्या तुम्हें इतना यकीन है, तो वह कहती है कि हाँ। और हमें अपनी दुनिया में शाओजिंग दिखाया जाता है जो उसी कॉलेज में आता है जहाँ पर सोंगी पढ़ती थी। उसकी क्लास में आने के बाद वहाँ पर सोंगी को इमेजिन कर रहा होता है। इधर हॉस्पिटल में सोंगी दिखाई जाती है जिसको शाओजिंग की याद आ रही थी, वो भी उसको इमेजिन कर रही होती है। दूसरी तरफ शाओजिंग भी उसी हॉस्पिटल में आकर सोंगी को इमेजिन कर रहा होता है। शाओजिंग जब एक जगह पर खड़ा होता है तो यान भी उसके पास आता है और कहने लगता है कि तुम क्या सोच रहे हो, जिस पर शाओजिंग उसे बता देता है कि मैं दोबारा से टाइम ट्रेवल करना चाहता हूँ। तो वह कहने लगता है कि क्या तुम पागल हो गए हो, तो वह कहता है कि मुझे पता है कि काफी टाइम लगेगा, पर आठ साल तो मैं पहले से गुजार चुका हूँ, इसलिए मैं और टाइम नहीं गुजारना चाहता। और मुझे ये भी पता है कि टाइम मशीन पर मुझे दो सौ घंटे लगेंगे वहाँ पहुँचने में, पर मैं ये दो सौ घंटे भी गुजारने के लिए तैयार हूँ। अब यान उसकी बात सुनकर कहने लगता है कि क्या मतलब अब तुम कभी भी वापस नहीं आना चाहते, तो वह कहता है कि हाँ। तो यान उसको गुड लक कहकर वहाँ से चला जाता है। अब शाओजिंग भी अपना टाइम स्टार्ट कर देता है टाइम स्पेस से जाने का। दो सौ साल पीछे जो जाना था इसलिए उसे दो सौ घंटे लगने थे और बीस घंटे वो गुजार चुका था। इसी में सोंगी हमें दिखाई जाती है ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में। उसकी बुक काफी फेमस हो गई थी, इसलिए उसके फैंस उससे ऑटोग्राफ लेने के लिए आते हैं। उन्हीं में ओयांग भी उससे ऑटोग्राफ लेने के लिए आता है। अब ओयांग को देखने के बाद तो सोंगी हंसने लगती है। साथ ही साथ हमें शाओजिंग भी दिखाया जा रहा होता है जिसके फिफ्टी आवर्स अब हो चुके थे और सोंगी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में आ चुकी थी, जहाँ पर वो अपने ग्रैंडपा को लेकर आ रही होती है क्योंकि ग्रैंडपा ने ऑल ओवर वर्ल्ड में अपनी मेडिसिन को लॉन्च कर दिया था। वो ये बात खुश होकर बता रहे होते हैं, पर अभी भी सोंगी को बस शाओजिंग की ही याद आ रही होती है। अब ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन का ईयर आ गया था जिसमें वेयू के बच्चे हो गए थे, वो भी दो दो, जिनको ड्राइंग और यांग सिखा रहा होता है। पर साइड में बैठी सोंगी तो अभी भी शाओजिंग को ही याद कर रही होती है। इधर शाओजिंग जिसको टाइम ट्रेवल करते हुए टू हंड्रेड आवर्स हो चुके थे, इसलिए उसकी काफी तबीयत खराब हो गई थी, वो तो वहीं पर बेहोश हो जाता है। और वैसे ही हमें एक हॉस्पिटल में वैसे ही लड़का दिखाया जाता है जिसको देखकर डॉक्टर्स वगैरह कह रहे होते हैं कि पता नहीं ये कितने सालों से कोमा में है, इसे होश आती भी है या नहीं आती। और हमें दूसरी तरफ सोंगी दिखाई जाती है जिसका इंटरव्यू हो रहा होता है, क्योंकि जो उसने बुक लॉन्च की थी उसका नेम भी not the same mister Xiao था। अब वैसे ही वहाँ पर टाइम स्टॉप हो जाता है। दोबारा से जैसे ही टाइम चलता है तो सोंगी वहाँ पर शाओजिंग के वही वाले शाओसुर अवार्ड को देखती है, जिसे देखते साथ ही वो खुशी से वहाँ से भागने लगती है, जबकि उसके फैंस भी उसके पीछे आ रहे होते हैं। अब वो जब पहले एलिवेटर लेती है तो एलिवेटर भी जल्दी नीचे नहीं लेकर जा रही होती, तो वो सीढ़ियों से खुद ही भागते हुए नीचे पहुंच जाती है। नीचे पहुंचते साथ ही उसे शाओजिंग खड़ा नजर आ जाते, जिसे देखते साथ ही वो उसकी तरफ भागती है, उसे जल्दी से देखते साथ ही हग कर लेती है और लास्ट में दोनों में किस होती है। और यहीं पर हमारे इस ड्रामा की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना। ये भी बताना कि आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लगा। Okay, bye bye.